Respected teachers and my dear friends, आइए आज हम बात करते हैं एक ऐसे टॉपिक की जो रिलेट करता है अलजेब्रे से। तो हम बात कर रहे हैं Algebraic Multiplication की, और Algebraic Multiplication ये नाइन टेंथ क्लास में इसका बहुत ही इम्पोर्टेंस है इसका। तो आइए बात करते हैं Algebraic Multiplication कैसे हमने करना है, वो उसके ऊपर हम बात करेंगे, और सूत्र जो ऊर्ध्व तिर्यग्भ्याम है उसका हम प्रयोग करेंगे। तो आइए करते हैं Algebraic, Algebraic Multiplication, और इस मल्टीप्लिकेशन में हम बात जो करने वाले हैं वो करने वाले हैं सूत्र ऊर्ध्व तिर्यग्भ्याम, और जिसका मतलब है vertically, vertical and vertically and cross wise, ये इसका मीनिंग है। हम वर्टिकल भी इसका मतलब समझेंगे, ऊर्ध्व का मतलब होता है वर्टिकल एंड, अ, और, अ, तिर्यकभ्याम, ऊर्ध्व तिर्यकभ्याम मतलब क्रॉस वाइज, अ, होता है। तो ये इसका मीनिंग है। वर्टिकली एंड क्रॉस वाइज का यूज करते हुए हम उर सूत्र ऊर्ध्व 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 तिर्यकभ्याम का प्रयोग करते हुए हम जो आज अलजेब्रे की मल्टीप्लिकेशन के बारे में हम आइए डिस्कस करते हैं और इसको इस को आगे बढ़ाते हैं। तो हमारा जो ये जो प्रश्न जो ये होता है वो जो क्विज में पूछा जाता है वो है Algebraic Multiplication, और एक वेरिएबल होगा और उसमें द्विघातीय यानी दो घात यानी पावर टू यानी क्वाड्रेटिक एक्सप्रेशन, एक्सप्रेशन होगा, और त्रिपदीय यानी थ्री आपके जो टर्म्स हैं थ्री टर्म्स होंगी, और आपके जो, अ, जो इसका जो जो नाइन मल्टीप्लाई जो करना होता है वो नाइन से ज़्यादा यानी कोफिशिएंट नाइन से ज़्यादा नहीं होगा। तो जैसे मैं एक एग्जांपल लेता हूं आपके समक्ष कि फोर एक्स स्क्वायर और plus five x plus six, ये एक मान लीजिए आपके पास एक्सप्रेशन है, और दूसरा है two x square plus three x और प्लस वन, जैसे आप ये अल्जेब्रिक एक्सप्रेशन है, और इसको हम मल्टीप्लाई करेंगे स्टूडेंट्स। और हम मल्टीप्लाई कैसे करेंगे आप जानते हैं, ये जो सूत्र हमने बात की है अभी ऊर्ध्व तिर्यकभ्याम, यानी ऊर्ध्व का मतलब वर्टिकली होता है और तिर्यक का मतलब क्रॉस होता है। तो ये ऊर्ध्व तिर्यक और इसमें भ्याम भी है, भ्याम का मतलब है तिर्यक एंड वर्टिकली दोनों है, और फिर हम ऊर्ध्व का प्रयोग करेंगे देन वर्टिकल का प्रयोग करेंगे। तो इसका जो हम जो डालेंगे नंबर इस प्रकार से डालेंगे वन टू थ्री टू वन। ये क्या मतलब है स्टूडेंट्स, ये अभी डिस्कस करेंगे। वन टू थ्री टू वन का मतलब ये है कि हम पहले वन स्टेप लें, फिर टू स्टेप लें, टू वेरिएबल लें, देन थ्री वेरिएबल लें, देन उसके बाद थ्री के बाद फिर रिवर्स हो जाएगा, टू वेरिएबल लें, देन वन वेरिएबल। और हम इधर इसको राइट हैंड से भी स्टार्ट कर सकते हैं स्टूडेंट्स, इसको लेफ्ट हैंड से भी कर सकते हैं। जब आप जो है क्विज में आपको ये बताना होगा कि आप लेफ्ट हैंड से स्टार्ट करना चाहते हैं या राइट हैंड से स्टार्ट करना चाहते हैं। अगर आप लेफ्ट हैंड से स्टार्ट करना चाहते हैं तो आप लेफ्ट हैंड से आंसर बताना शुरू करेंगे। तो मैं लेफ्ट हैंड से ही स्टार्ट करता हूं। आइए देखते हैं पहला स्टेप क्या है। आ, पहला स्टेप है वर्टिकली मल्टीप्लाई करना। वर्टिकली तो कैसे होगा ये वर्टिकली, देखो four x square into two x square, तो क्या होगा, मल्टीप्लाई करेंगे इन दोनों को, four x square and two x square को, तो ये आ जाएगा आपका एट एक्स के पावर फोर, एक एट एक्स रेज टू की पावर फोर स्टेप। अब सेकंड स्टेप स्टूडेंट्स, सेकंड क्या है, क्रॉस वाइज। स्टूडेंट्स ये दोनों का क्रॉस वाइज करेंगे मल्टीप्लाई, इसका और इसका, ये मल्टीप्लाई दोनों टर्म्स का, और उसको ऐड कर देंगे। तो करिए तो क्या फोर थ्री द ट्वेल्व एक्स की पावर थ्री और फाइव टू द टेन एक्स पावर थ्री, तो ट्वेल्व प्लस टेन, तो twelve plus ten means twenty two x raise to की पावर थ्री स्टूडेंट्स। तो ये हमारे पास ट्वेल्व प्लस टेन ट्वेंटी टू और एक्स रेज टू की पावर थ्री। तो अब स्टूडेंट्स आइए कौन सा अगला स्टेप, थ्री आपका जो है तीनों टर्म लेनी है। तो तीनों टर्म ऐसे लेते हैं स्टूडेंट्स, फर्स्ट को लास्ट से मल्टीप्लाई करें और ऐसे एरो बनाना है, ये फर्स्ट को लास्ट से, और बीच में आप देख रहे हैं वर्टिकली है, तो ये तीनों को मल्टीप्लाई करते हैं और ऐड करते हैं, दोनों के रिजल्ट्स को ऐड करेंगे तो ये आंसर आ जाएगा। तो बताइए कैसे करेंगे, फोर एक्स स्क्वायर को वन से किया स्टूडेंट्स, फोर आ गया फोर एक्स स्क्वायर, और टू एक्स स्क्वायर को सिक्स से किया तो ट्वेल्व आ जाएगा, ट्वेल्व एक्स स्क्वायर, तो फोर प्लस ट्वेल्व स्टूडेंट्स कितना आ गया सिक्सटीन, और बीच में स्टूडेंट्स वर्टिकली है तो फाइव थ्री द फिफ्टीन एक्स स्क्वायर, तो पहले सिक्सटीन आया था अब फिफ्टीन आ गया है, ऐड करें तो ये थर्टी वन एक्स स्क्वायर। तो स्टूडेंट्स हम इसको जो है थर्टी वन एक्स स्क्वायर, इसका जो नेक्स्ट, अ, प्रोडक्ट है वो थर्टी वन एक्स स्क्वायर। तो अब स्टूडेंट्स क्या करना है, फिर ये टू आया है तो टू का मतलब टू टर्म्स है, तो टू टर्म्स है तो कैसे होगा, five into five x into one and six into three x, तो फाइव प्लस थ्री एक्स तो क्या हो गया, five x plus eighteen x, five x plus eighteen x means twenty three x, तो ये ट्वेंटी थ्री एक्स हो गया students, five x plus eighteen x. अब लास्ट में क्या है स्टूडेंट्स, वर्टिकली, तो सिक्स इंटू वन तो ये हो जाएगा सिक्स हो जाएगा। तो स्टूडेंट्स ये इस प्रकार से आपका था पहला पहला जो स्टेप है, ये सेकंड स्टेप है, ये थर्ड स्टेप है, ये फोर्थ है, ये फिफ्थ है। तो और इसको इस प्रकार से लिख सकते हैं वन टू थ्री टू वन। अगर आपके जो है वन टू थ्री का मतलब है पहले टर्म लेना, फिर दो टर्म लेना है, फिर थ्री टर्म लेना है, थ्री टर्म के बाद फिर हमने टू टर्म लेना है, देन वन टर्म लेना है। तो आइए एक बार फिर एक बार देख लेते हैं। वन टर्म लिया तो ये आपको वर्टिकली मल्टीप्लाई किया four to the eight x square, फिर आपको टू लिया तो पहले दो को हम क्रॉस वाइज करेंगे यानी फोर को थ्री से एंड फाइव को टू से, तो ये हो जाएगा twelve plus ten twenty two x cube. फिर हम जो है ये थर्ड स्टेप मतलब लास्ट का क्रॉस और बीच का वर्टिकली, तो क्या होगा four one the four, six to the twelve, तो four plus one sixteen, sixteen plus fifteen, तो ये हो गया थर्टी वन एक्स स्क्वेयर। और फिर हम स्टूडेंट्स क्रॉस करेंगे, जो आपके क्रॉस लगा हुआ है तो five into one and six into three, तो ये हो गया eighteen x plus five x, तो ट्वेंटी थ्री एक्स। लास्ट में स्टूडेंट्स फिर सिक्स वन था सिक्स। तो आपने देखा कि किस प्रकार से आप कोई भी टर्म इसमें ले लीजिए तो हम जो है सभी इसके द्वारा हम इस मेथड से कर सकते हैं। तो आइए एक और हम एग्जांपल लेते हुए इसको आगे बढ़ाते हैं। तो मैं लिख रहा हूँ five x square and minus six x और प्लस फोर। फिर मैं लिख रहा हूँ seven x square and plus two x and minus three. तो आइए स्टूडेंट्स इसको करते हैं और आप भी मेरे साथ करिए। तो पहला जो टर्म हम लेफ्ट से ही स्टार्ट करें, फर्स्ट वर्टिकली है, देन क्रॉस वाइज है, देन आपका क्रॉस एंड वर्टिकल है और देन क्रॉस वाइज है, देन वर्टिकल है। तो आइए स्टूडेंट्स इसको करते हैं। तो फिर क्या होगा, पहला बताइए क्या होगा। पहला हमारा जो स्टेप होगा वो होगा five seven the thirty five x raise to की पावर फोर, पावर ठीक से बोलना स्टूडेंट्स। और फिर दूसरा स्टेप क्रॉस वाइज है, तो ये क्रॉस वाइज करेंगे तो क्या हुआ students, five to the ten x cube और माइनस फोर्टी टू, तो minus forty two plus ten, तो ये आया minus thirty two x cube. तो क्योंकि एक पॉजिटिव है एक नेगेटिव है तो सब्ट्रैक्ट होगा ये माइनस फोर्टी टू प्लस टेन। और थर्ड जो है तो ये मैं दोबारा से लिख रहा हूँ minus thirty two x cube. अब आइए थर्ड स्टेप, लास्ट को इस लास्ट से, इस लास्ट को इस फोर, फोर को सेवन से, बीच में सिक्स टू था हो जाएगा। तो बताइए फाइव एक्स स्क्वायर माइनस को थ्री से करें तो माइनस फिफ्टीन एक्स स्क्वायर, तो मैं लिख लेता हूं ताकि कोई मिस्टेक ना हो, आप प्रैक्टिस होने के बाद लिखने की जरूरत नहीं है। माइनस फिफ्टीन प्लस ट्वेंटी एट, तो ये हो जाएगा थर्टीन, प्लस के थर्टीन, और ये बीच का हम माइनस ट्वेल्व करें तो ये हो जाएगा वन, तो यानी पॉजिटिव वन हो जाएगा, पॉजिटिव एक्स स्क्वायर हो जाएगा। फिर देख लीजिए minus fifteen plus twenty eight, तो minus fifteen plus twenty eight तो आपका जो हो जाएगा थर्टीन और बीच में हो जाएगा माइनस ट्वेल्व एक्स स्क्वायर, तो ये प्लस एक्स स्क्वायर हो जाएगा। अब आइए लास्ट के टू टर्म्स, लास्ट के टू टर्म्स करेंगे तो minus six into minus three तो ये एटीन और फोर टू द एट, तो एटीन प्लस एट तो क्या हुआ eighteen plus eighteen x plus eight x, तो ये हो जाएगा ट्वेंटी सिक्स एक्स, और लास्ट में फिर हम मल्टीप्लाई करेंगे माइनस ट्वेल्व। तो स्टूडेंट्स ये इस प्रकार से ये हमारा जो प्रोडक्ट है तो अल्जेब्रिक प्रोडक्ट है, तो ये आपका इस प्रकार से हमने करना है। तो आप सभी जो है इसकी प्रैक्टिस करना है और हाँ ये आ, पहले भी इसकी वीडियो बनी हुई है तो उसका भी वहाँ से भी प्रश्न कुछ ले सकते हैं। तो हम आ, इस वीडियो में आज इतना ही करेंगे और आप इसकी प्रैक्टिस करते रहिएगा और आ, इसमें आगे परफेक्शन पाते रहिए। तो हम इस वीडियो में इतना ही करेंगे और अगली वीडियो में आपके समक्ष फिर से अगले नए टॉपिक के साथ से फिर से आपके समक्ष प्रस्तुत होंगे। तब तक के लिए आप सबको नमस्ते।